Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी परमाणु ऊर्जा विभाग से विज्ञापन जारी किए गए हैं, जिसमें कि परमानेंट पोस्ट है और पूरी डिटेल हम आगे वीडियो में चेक करेंगे कि पोस्ट का नाम क्या है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए अप्लाई करने के लिए, selection process, age criteria, age में अगर रिलैक्सेशन है तो कितनी है, तो क्वालिफिकेशन से लेके सिलेक्शन, फीस एटसेट्रा सारी चीज़ें, सिलेबस आप कहाँ देख सकते हैं, जॉब लोकेशन कहाँ रहेगी, ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हम आगे वीडियो में चेक करेंगे। सबसे पहले आपको बता दूं कि ये गवर्नमेंट जॉब रहेगी। डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी या परमाणु ऊर्जा विभाग जो है वो भारत सरकार के अंतर्गत आता है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट की परमानेंट जॉब होने वाली है। ऑल ओवर इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। तो बाकी डिटेल आगे वीडियो में देख लेते हैं। अगर आप वेबसाइट पर देखेंगे तो इसमें क्या लिखा है, government of India department of atomic energy, और इसमें directorate of purchase and store department में वैकेंसीज आई हुई हैं। तो परचेज एंड स्टोर डिपार्टमेंट है एटॉमिक एनर्जी डिपार्टमेंट के अंतर्गत, उसमें, और ये भारत सरकार का है, सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब होगी। अब डिटेल एडवर्टीजमेंट चेक कर लेते हैं। तो ये डिटेल्ड एडवर्टीजमेंट है जो टोटल 23 पेजेस की है, 23 पेजेस की है। तो जो हाईलाइट्स है वो मैं कवर कर देती हूँ, बाकी आप चेक कर सकते हैं। एडवर्टीजमेंट नंबर हमेशा देखना चाहिए, क्योंकि बाद में बहुत सारे एडवर्टीजमेंट वेबसाइट पे आ जाते हैं, तो आपका एडमिट कार्ड वगैरह जब आप देखना चाहेंगे तो आपको एडवर्टीजमेंट नंबर याद रखना चाहिए। तो ये हो गया। इसमें 10 दिसंबर से ही ऑलरेडी ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू हो गई है। 31 दिसंबर, 31 दिसंबर तक आप ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं। Level one and level two descriptive होगा। लेवल वन जो है ना वो ओ एम आर बेस्ड होगा, मतलब कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे और एग्जाम, और लेवल टू डिस्क्रिप्टिव लिखने वाला एग्जाम होगा, जो कि जनवरी थर्ड वीक में होने वाला है, टेंटेटिव डेट, मतलब लगभग जनवरी के थर्ड वीक में हो सकता है कभी भी। चलिए अब देख लेते हैं क्वालिफिकेशन और पोस्ट क्या है। यहाँ पर जो पोस्ट है जिसके लिए आवेदन मांगे गए हैं, एप्लीकेशंस मांगे गए हैं, वो पोस्ट का नाम है junior purchase assistant and junior store keeper. तो पोस्ट का नाम है जूनियर परचेज असिस्टेंट और junior store keeper, group C में ये आ रहा है। Twenty five thousand twenty five thousand five hundred की बेसिक पे है। इस पे अलाउंसेज वगैरह ऐड करेंगे तो चालीस से बयालीस हज़ार रुपये, फोर्टी टू थाउजेंड तक आप स्टार्टिंग में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है तो साल दर साल सैलरी बढ़ती रहेगी। जनरल कैंडिडेट्स के लिए ऊपरी आयु सीमा ट्वेंटी सेवन ईयर्स है। अगर आप किसी रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो भारत सरकार के नियमों के अंतर्गत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नॉर्म्स के हिसाब से एज में रिलैक्सेशन आपको मिलती है।
अब इसमें कैटेगरी वाइज भी दिया हुआ है, जैसे कि आप देखेंगे जेपीए की जो पोस्ट है जूनियर परचेज असिस्टेंट की, उसमें जनरल कैटेगरी में ज़ीरो सीट है। तो ये ध्यान देने वाली भी बात है कि जो जनरल परचेज असिस्टेंट है उसके लिए जनरल में कोई सीट नहीं है। तो अगर आप रिजर्व कैटेगरी से हैं तो जेपीए के लिए भरेंगे, फॉर्म भरेंगे। अदरवाइज जूनियर स्टोर कीपर के लिए आपको फॉर्म भरना होगा अगर आप जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं। ट्वेंटी फाइव टोटल सीट्स हैं, तो टोटल मिला के सिक्सटी टू सीट्स हैं, ज़्यादा सीट्स इसमें नहीं है। अब देख लेते हैं कि इसमें क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। क्वालिफिकेशन, अब आप एज क्राइटेरिया को लेके जनरल कैंडिडेट अगर कंफ्यूजन में होते हैं तो उसमें क्या लिखा है कि candidate must have born between thirty first December nineteen ninety six and thirty first December two thousand five, both inclusive. तो इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे से लेके इकतीस दिसंबर दो हज़ार पाँच तक के बीच में जिनका डेट ऑफ बर्थ है और उस डेट पर भी, तो वो अप्लाई कर सकते हैं जनरल कैटेगरी के लिए। अगर आप S C S T category से तो पाँच साल की छूट है, ओबीसी के लिए थ्री इयर्स की छूट है, पीडब्ल्यूडी जनरल कैटेगरी के लिए मिनिमम टेन इयर्स, और अगर आप रिजर्व कैटेगरी के पीडब्ल्यूडी हैं तो और भी छूट है। महिलाओं के लिए, फीमेल कैंडिडेट के लिए कोई अलग से छूट ऐसी दिखाई नहीं दे रही है। लेकिन अगर ऐसी महिलाएं हैं जो जुडिशियली सेपरेटेड हैं, विडो हैं या डाइवोर्स वीमेन हैं, उनके लिए thirty five years upper age limit रखी गई है। S C S T candidate के अगर विडो, डाइवोर्स वीमेन या वीमेन जुडिशियली सेपरेटेड हैं, उनके लिए फोर्टी इयर्स एज लिमिट रखी गई है, ऊपरी आयु सीमा। मिनिमम जो है एटीन इयर्स होना चाहिए। क्वालिफिकेशन की डिटेल देखेंगे हम। क्वालिफिकेशन में इसमें साइंस ग्रेजुएट है तो अप्लाई कर सकते हैं सिक्सटी साठ प्रतिशत अंकों के साथ। इसके ऊपर भी आपके पास क्वालिफिकेशन है तो चलेगा। साठ प्रतिशत सिक्सटी परसेंट के साथ अगर साइंस बीएससी है आपने किया हुआ है, या फिर सिक्सटी परसेंट या अबव मार्क्स के साथ आप बीकॉम हैं, या फिर डिप्लोमा इंजीनियर है मैकेनिकल में, इलेक्ट्रिकल में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, कंप्यूटर साइंस में सिक्सटी परसेंट अबव मार्क्स के साथ, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। Candidates who have not acquired the educational qualification BSc, BCom or diploma as indicated above as on the closing date for receipt of application should not apply. मतलब जब आप अप्लाई करते हैं तो आपका क्वेश्चन रहता है कि अपीयरिंग है, हम फाइनल ईयर में हैं तो अप्लाई कर सकते हैं क्या, तो उसमें कहा है कि आपकी डिग्री जो है ना कंप्लीट हो चुकी होनी चाहिए, तो ये कंप्लीट होनी चाहिए होनी चाहिए लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन, मतलब अपीयरिंग फाइनल ईयर वाले नहीं कर सकते हैं अप्लाई। तो ये डिटेल हो गई, मतलब बीएससी, बीकॉम, कोई किसी भी स्पेशलाइजेशन से बीएससी आपने किया, मतलब मैथ से या जो भी केमिस्ट्री, फिजिक्स या जो भी, या लाइफ साइंस भी हो सकता है इसमें इंक्लूसिव, बीकॉम है या फिर डिप्लोमा इंजीनियर है। डिप्लोमा इंजीनियर में mechanical, electrical, electronic and computer science वाले सिक्सटी परसेंट या वो मार्क्स के साथ कर सकते हैं। फीस जो है आ, बहुत सारे कैंडिडेट के लिए तो नो फी है, S C S T female candidate, ex serviceman and PWD candidates के लिए नो फी है। तो S C S T category, female candidates, ex serviceman and PWD candidate के लिए कोई फी नहीं है। तो बाकी जो मेल कैंडिडेट हैं, पुरुष अभ्यर्थी हैं जनरल कैटेगरी के लिए, उनके लिए two hundred rupees application fees रहने वाली है, नॉन रिफंडेबल। इनका तो ऑल इंडिया लेवल पे जहाँ पर भी वैकेंसी रहेगी वहाँ पर आपको भेज सकते हैं, ऑल इंडिया में कहीं पर भी। तो ये सोच के अगर आपको अप्लाई करना है। Centre of examination level one and level two के एग्जाम जो है मुंबई, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, इंदौर 10.1 में दिया हुआ है centre of examination. Mumbai, Delhi, Kolkata, Chennai, Indore, Bengaluru, Hyderabad, Chandigarh, Guwahati and Nagpur में रहने वाले हैं। तो आप अपना प्रेफरेंस दे सकते हैं, इतना ही सेंटर से बस, ज़्यादा सेंटर्स नहीं बनाए गए। एग्जामिनेशन में लेवल वन में ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा, वस्तुनिष्ठ प्रश्न, ओएमआर शीट दिया जाएगा, मतलब ऑफलाइन में रहेगा, ऑफलाइन मोड में रहेगा, ऑनलाइन नहीं रहेगा, सीबीटी नहीं है, कंप्यूटर बेस्ड नहीं है, ऑफलाइन ओएमआर शीट दिया जाएगा। तो आपको जो है ना अप्रोप्रिएट जो सर्कल है उसको फिल करना रहेगा ब्लैक बॉल पेन से या ब्लू बॉल पेन से। लेवल टू में डिस्क्रिप्टिव रहेगा और empanelment criteria level two examination only. तो पहला जो ये लेवल वन है ना ऑब्जेक्टिव टाइप, ये सिर्फ क्वालिफाई करने के लिए है। क्वालिफाई हो गए आप इसमें तो डिस्क्रिप्टिव के बेसिस पे फिर आपका बनेगा ये मेरिट लिस्ट। अब इसमें कोई भी इंटरव्यू वगैरह की बात नहीं हो रही क्योंकि इन्होंने क्या बोल दिया, एम्पैनलमेंट। एम्पैनलमेंट कैसे करेंगे, लेवल टू एग्जाम, इसमें इंटरव्यू की कोई भी बात नहीं है जैसा दिखाई दे रहा है। अब इसमें आपको जो सब सिलेबस दिया हुआ है, जनरल इंग्लिश है fifty question, general intelligence, reasoning, accounting, क्योंकि बीकॉम वाले भी अप्लाई कर सकते हैं तो बारहवीं तक का आपको अकाउंटिंग, या अगर आपने साइंस लिया तो साइंस के क्वेश्चंस ऑप्शंस में आप कर सकते हैं। आ, क्योंकि बीकॉम भी कर रहे हैं अप्लाई, बीएससी भी कर रहे हैं, तो इसलिए अगर अकाउंटिंग वाले आपको आंसर नहीं करने होंगे तो आप इधर ये साइंस वाले कर सकते हैं क्वेश्चंस आंसर। सिक्सटी क्वेश्चंस रहने वाले, टू आवर्स मिलेंगे और पूरा टाइम जो है एग्जाम पेपर वन के लिए दो घंटे मिलेंगे। क्वालिटेटिव एप्टीट्यूड मैथ्स रहेगा थोड़ा, जनरल नॉलेज एंड कंप्यूटर का नॉलेज, ये पूरा जो है सिलेबस है पेपर वन का। और इसके बाद डिस्क्रिप्टिव में रहेगा, डिस्क्रिप्टिव में वही कॉम्प्रिहेंशन देते हैं, ग्रामर देंगे, एसे, नोट राइटिंग, ड्राफ्टिंग, ये सब चीज़ें देंगे। इसके बाद अगर देखना चाहें कि बॉन्ड रहेगा, एक बॉन्ड एग्रीमेंट आपको भरना रहेगा कि तीन साल आप काम करेंगे। अगर थ्री इयर्स के पहले आप छोड़ देते हैं तो कुछ बॉन्ड का जो है ना अमाउंट रहेगा वो पे करना पड़ेगा आपको। जो पेपर वन क्वालिफाइंग है वो उसमें फोर्टी परसेंट लाना पड़ेगा जनरल एंड ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स को, एंड थर्टी थ्री परसेंट लाना पड़ेगा S C, O B C, P W D and ex serviceman को।
तो ये रहेगा। और लेवल टू में भी क्वालिफाई करना पड़ेगा, बट इसके बेसिस पे आपकी मेरिट लिस्ट बनने वाली पेपर टू के हिसाब से। कोई भी इंटरव्यू नहीं है, मतलब एक आप एग्जाम पास कर लीजिए, पेपर वन क्वालिफाई कर लीजिए और पेपर टू डिस्क्रिप्टिव जो है वो आप पास, मतलब ये कर ले, अच्छा स्कोर कर लें तो आपका सिलेक्शन यहाँ पर होने के चांसेस रहेंगे। How to apply बताया हुआ इन्होंने कैसे अप्लाई करना। How to apply के लिए इन्होंने क्या बताया कि आपको D P S D A E dot form flix dot in पे जाना है। कई बार ये बता रहे हैं कि मेंटेनेंस में है वगैरह, तो वेट करना है आपको एक दो दिन। इस पर न्यू रजिस्ट्रेशन ऑप्शन करके, न्यू रजिस्टर करके फिर बाकी डिटेल्स आप एंटर करते जाएंगे तो फॉर्म फिल हो जाएगा। तो कई कैंडिडेट के लिए तो फीस है नहीं, कुछ कैंडिडेट के लिए फीस है, पुरुष अभ्यर्थियों के लिए जनरल कैटेगरी के लिए two hundred rupees non refundable रहेगी फीस। मोस्टली मैंने सब कुछ कवर करने की कोशिश की है, इन्फॉर्मेशन, सिलेबस वगैरह भी। और इसमें जो है एक बार वेबसाइट पे चलते हैं। तो ये मेन वेबसाइट है directorate of purchase and store, department of atomic energy, परमाणु ऊर्जा विभाग, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। और इसमें आपको चले आना है, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर करके आपको नीचे चले आना है, कहीं पे आपको इसमें ही मिलेगा आपको कहीं पर रिक्रूटमेंट। ये देखें, अगर आप लेफ्ट साइड में देख रहे हैं तो यहाँ पे रिक्रूटमेंट दिखाई दे रहा है। रिक्रूटमेंट पे एक बार क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन हो जा रही है। इस पेज पर आप रजिस्टर हो सकते हैं। यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन दिया हुआ है, नोटिफिकेशन दिया है इन्होंने, गाइडलाइंस दिया है, पेमेंट ऑफ फीस दिया है, कुछ क्वेश्चंस एफ ए क्यूज में डाल के आंसर करके रखें, हेल्प डेस्क है, कोई प्रॉब्लम है टेक्निकल वगैरह तो आप, और बाकी how to apply के लिए भी बताया हुआ है। और यहाँ से आप सारी प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। एडवर्टीजमेंट या नोटिफिकेशन पे क्लिक करके मिल जाएगा। तो बीएससी, बीकॉम और डिप्लोमा इंजीनियर्स के लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, गवर्नमेंट जॉब रहेगा। जॉब लोकेशन तो इनका जहाँ पर भी यूनिट रहेगा वहाँ पर आपको पोस्टिंग मिलेगी। तो आप गूगल कर लें इनके यूनिट्स कहाँ कहाँ पे हैं, चेक कर सकते हैं। आप सभी को best wishes, thank you very much.